अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहले जो खबर खबर दोस्तों आ रही है वो कतर के कस्टम विभाग की तरफ से आ रही है। तो कतर के कस्टम विभाग की तरफ से दोस्तों भारी वहाँ पर मात्रा में नारकोटिक सब्सटेंस यानी नशीली पदार्थ को वहाँ पे दोस्तों पकड़ा गया है। खबर दोस्तों ये है कि कतर कस्टम विभाग की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया कि नारकोटिक हैसिस, दोस्तों हैसिस जो होता है वो नशीली चीज़ होती है, वो एक पैसेंजर के लगेज में हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे दोस्तों पाया गया, जो कि साथियों वो किसी कंट्री से वो साथियों कतर में लाने की तस्करी करने की वो कोशिश कर रहा था। जिसके बाद कतर के कस्टम विभाग की तरफ से स्कैनर मशीन में जब डाला जाता है तो बताया दोस्तों ये जा रहा है कि लगभग भारी मात्रा में यानी तीन किलो से भी ज़्यादा दोस्तों, तीन किलो पाँच सौ उनहत्तर ग्राम यानी दोस्तों साढ़े तीन किलो के लगभग हैसिस को वहाँ पे सीज किया गया है। फिलहाल सभी को वहाँ पे सभी को दोस्तों वहाँ पे जब्त कर लिया गया है। जो भी शख्स इसमें शामिल था उसे गिरफ्तार करके दोस्तों उसे जेल भेज दिया गया। तो भाइयों मैं आपको बार बार कहता हूँ, कतर में यदि आप जाते हो तो कोई भी ऐसी इलीगल एक्टिविटी ना करें जिसकी वजह से आप पकड़े जाओ, क्योंकि कतर में आप एयरपोर्ट पे दोस्तों नशीली चीज़ों को आप किसी भी कीमत पे पार नहीं कर पाओगे, क्योंकि वहाँ पे ऐसी स्कैनर मशीन लगी होती है, कहीं पे भी आप छुपा के ले जा रहे हो तो आप हंड्रेड परसेंट दोस्तों पकड़े ही जाओगे। तो कस्टम विभाग की तरफ से दोस्तों पकड़ा गया है और उस पर कानूनी कार्रवाई की जा रही है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों कतर के पॉपुलेशन को लेकर आ रही, तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया खबर है। कतर के प्लानिंग एंड स्ट्रेटेजिक अथॉरिटी की तरफ से कल के दिन अनाउंसमेंट किया गया तीन अप्रैल को कि कतर की जो वहाँ पे पॉपुलेशन है वो लगभग तीस लाख पाँच हज़ार उनसठ वहाँ पे पहुँच जाएगा मार्च महीना एंड होते होते। तो साथियों यह बहुत ही अच्छी खबर है क्योंकि कतर में लगातार जो है पॉपुलेशन अब बढ़ता जा रहा है। पहले कतर में पॉपुलेशन दोस्तों बहुत ही कम था, पर अब लगातार बढ़ोतरी वहाँ पे देखने को दोस्तों वहाँ पे मिल रहा है। साथियों खबर बताई ये जा रही है कि लगभग 0.8 परसेंट की दोस्तों इस बार बढ़ोतरी हुई है और एनुअली इंक्रीज हुआ है 6.3 परसेंट, यानी एक साल में 6.3 परसेंट की वहाँ पे पॉपुलेशन की दोस्तों वहाँ पे बढ़ोतरी देखने को मिला है। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही साथियों बंद को लेकर आ रही, तो भाइयों आपको बता दूं बहुत ही अच्छी खबर है साथियों। जो भाई लोग लगातार मुझसे पूछते थे कि भाई क्या Ashgal की तरफ से कोई भी नया प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ है, तो भाई नया Ashgal की तरफ से New Project स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि खबर ही ऐसी आ रही है कि Ashgal की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया कि नया पेडेस्ट्रियन ब्रिज बनाया जा रहा है डी रिंग रोड में और फ्रीज अल अली इंटरचेंज तक। तो जो भी आप लोग वहाँ पर इस एरिया में जाते थे इस रास्ते को टेम्प्रोरी दोस्तों बंद किया गया है। ये साथियों लगभग बंद रहेगा 31 March 2023 तक बंद रहेगा, सुबह तीन बजे से लेकर 10 बजे सुबह तक। तो जो भी आप लोग भाई लोग जाते थे और जो लोग आप लोग बार बार सवाल कर रहे थे नया प्रोजेक्ट Ashgal ने स्टार्ट किया है नहीं किया है, तो भाई इसमें दोनों खबर आपको मैं सुना दे रहा हूँ। Ashgal की तरफ से नई दोस्तों सड़कें भी बनना स्टार्ट हो चुकी हैं, ब्रिज वगैरह भी बनना स्टार्ट हो चुका है और ये रास्ता बंद रहेगा। इसके बारे में मैंने दोस्तों आपको बता ही दिया, 31 March तक ये बंद रहेगा। तो आपको 31 March तक इस रास्ते से आपको नहीं जाना है। रास्ता का मैं नाम दोस्तों फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, हो सकता है आप नहीं सुने होंगे। तो जो डी रिंग रोड है और जो पेडेस्ट्रियन ब्रिज है ये रास्ते को बंद किया जा रहा है।
अगली खबर दोस्तों आ रही साथियों मिनिस्ट्री ऑफ औकाफ की तरफ से आ रही। तो मिनिस्ट्री ऑफ औकाफ की तरफ से कल के दिन ऑफिशियली अनाउंसमेंट की गई है कि लगभग दस हज़ार इफ्तार मील वहाँ पे डेली कतर में औकाफ की तरफ से करवाया जा रहा है। साथियों बता दूं आपको, general endowment department ministry of Awqaf Islamic affair की तरफ से वहाँ पे टेंट बनाया गया है, दो कि साथियों लगातार जब से रोज़ा स्टार्ट हुआ है तब से लेकर अब तक दस हज़ार वहाँ पे रोज़ेदारों को हर दिन वहाँ पे अफ्तार वगैरह का इंतज़ाम किया जाता है, जो कि बहुत अच्छे से इंतज़ाम किया जा रहा है। तो दोस्तों ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक।